नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। 18वीं लोकसभा का आज छठा दिन था। जो तस्वीर निकल के सामने आई वो पिछले 10 साल में उस तरीके की तस्वीर देखने को नहीं मिली। क्या खास था आज लोकसभा में? विपक्ष ने आज क्या किया? जिस मुद्दों को मुद्दे को लेकर विपक्ष मौन रहा पिछले 10 साल में, उस मुद्दे को आज विपक्ष के रूप में राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष ने उस मुद्दे को छेड़ दिया है। क्या है पूरा मामला, क्या है पूरा खबर, तमाम बातें आज करेंगे कि आज लोकसभा और राज्यसभा, राज्यसभा में मल्लिकार्जुन खड़गे congress के गद्दावर नेता अध्यक्ष, उन्होंने क्या कुछ कहा, कितने हमलावर रहे। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के तरफ से नेता प्रतिपक्ष, नेता विपक्ष राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा। राहुल गांधी ने जिस मुद्दे को उठाया है, अब तक 10 साल में वो मुद्दे पे किसी ने भी चर्चा नहीं की और विपक्ष भी इस चर्चा से हमेशा बचता रहा है। विपक्ष के पास जो सांसदों की संख्या है अभी, हालांकि एनडीए सत्ता में है, लेकिन विपक्ष के पास जो सांसदों की संख्या है, इससे साफ दिख रहा है कि विपक्ष जो है आत्मविश्वास से पूरी तरीके से लबरेज है। जो तस्वीर पिछले 10 साल में नहीं दिखी वो तस्वीर इस बार दिखी। सदन में जैसे ही विपक्ष जो है संसद परिषद में घुसता है, पूरे इंडिया गठबंधन जो है वो एकजुट हो जाता है और सदन के बाहर ईडी सीबीआई की हो रही कार्रवाई का जमकर विरोध करता है। आपको पता है दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal वो ईडीआई, ईडी सीबीआई की मार झेल रहे हैं। दूसरी तरफ झारखंड के हेमंत सोरेन ईडी सीबीआई की मार झेल रहे हैं। इसको लेकर इंडिया गठबंधन जो है वो पूरी तरीके से एकजुट हो गया और एकजुट होकर के संसद परिषद के बाहर एक मजबूत विपक्ष होने का कहीं ना कहीं वो पेश कर दिया है कि ये बार जो विपक्ष है वो मजबूत है, विपक्षों के पास सांसदों की संख्या एक मजबूत संख्या है। तो यहां से ये चीजें शुरू होती है। उसके बाद सदन में राहुल गांधी विपक्ष के नेता के रूप में दहाड़ते हैं। राहुल गांधी ने पहली बार विपक्ष का कोई नेता या कभी भी इतना 18वीं लोकसभा गुजर गया, लेकिन पहली बार राहुल गांधी ने विपक्ष में के नेता के रूप में क़ुरान के श्लोक पढ़े, क़ुरान की आयत पढ़ी। वो क़ुरान की आयत तमाम सोशल मीडिया पे वायरल चल रही है। राहुल गांधी ने भगवान शिव की तस्वीर दिखाई, जिसका विरोध बीजेपी के जो नेता हैं उन्होंने किया। जो, जो स्पीकर है ओम बिरला, उन्होंने कानून ब-, बताने लगे कि ये कानून है, आप जो है वो तस्वीर नहीं दिखा सकते हैं।
So I'd like to start by showing an image of our refuge. Okay? Sir Shiv ji की फ़ोटो नहीं दिखा सकते सर?
एक मिनट मान्य सदस्य। एक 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 मिनट एक मिनट एक मिनट।
सर शिव जी की फ़ोटो मना है सर? सर मना है तो रख देता हूँ सर।
एक नो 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 एक मिनट एक मिनट। आपने कहा इस नियम प्रक्रिया से सदन चलना चाहिए। नियम प्रक्रिया में कोई भी प्ले कार्ड कोई भी चिन्ह को सदन में नहीं दिखाया जा सकता।
तो congress ने यह सवाल उठाया कि तस्वीर भगवान को कोई नहीं जानता और भगवान की तस्वीर से आखिर क्या आपत्ति है। मैं आपको वही कह रहा हूँ कि इस मुद्दे को विपक्ष दस साल में नहीं छेड़ा, लेकिन इस बार विपक्ष जो हिंदुत्व है, जो फर्जी हिंदुत्व का ढिंढोरा लगातार पीटा जा रहा था, उस हिंदुत्व पे चोट अगर किसी ने करने का काम किया है तो इस बार राहुल गांधी ने काम किया है। अयोध्या में अयोध्या में जिस तरीके से तस्वीर अयोध्या की निकल के सामने आई, अयोध्या में जिस तरीके से बीजेपी हारती है, राम मंदिर वहाँ काम नहीं करता है, तो इससे ये साफ होता है कि हिंदुत्व के पिच पे बीजेपी जो है वो लंबा खेल नहीं खेल सकती है, चौका छक्का अब नहीं मार पाएगी। यही कारण है कि इस बार हिंदुत्व के सवाल पे राहुल गांधी जो है संसद में गरजे और भगवान शिव की तस्वीर लेकर के वो पहुँचे तो उन्होंने विरोध किया। तो राहुल गांधी rss को टारगेट कर रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी ने उनसे कहा कि आप हिंदुओं को हिंसक बता रहे हैं, तो राहुल गांधी ने जवाब में कहा कि बीजेपी, बीजेपी हिंदू नहीं है, हिंदुत्व नहीं है, rss हिंदुत्व नहीं है। लोग इस पे क्या प्रतिक्रिया दे रहे हैं उस पे तो आपको वो चीजें तो दिखाएँगे कि क्या लिख रहे हैं यूजर्स। लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या मुद्दा उठाया, एक तरफ आपको बता रहे थे राहुल गांधी जो है वो क़ुरान की आयत पढ़ते हैं, वो आयत जिसका मतलब है कि डरना नहीं है, तो वो आयत पढ़ते हैं, दूसरी तरफ भगवान की तस्वीर दिखाते हैं।
islam में भी लिखा गया है, क़ुरान में, the Prophet peace be upon him said, he God said, have no fear, I am with you, hearing and seeing. मतलब islam में भी कहा गया है कि डरना नहीं है।
और उन्होंने ये बड़ी बात कही है कि सर्वे जो हुआ है, चुनाव से पहले मोदी जी ने सर्वे कराया अयोध्या का, प्रधानमंत्री मोदी वहाँ से चुनाव लड़ने वाले थे और सर्वे में ये पता चला कि अयोध्या से PM चुनाव हार जाएँगे, इसलिए वो बनारस चले गए। ये मुद्दा भी राहुल गांधी ने उठाया। क्या-क्या मुद्दा मल्लिकार्जुन खड़गे ने उठाया जिसकी चर्चा इस बार तमाम सोशल मीडिया पे चल रही है, क्या मुद्दा दूसरे सदन में राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष के रूप में उठाया, तमाम बातें आपको बताते हैं। जब राहुल गांधी rss पे हमलावर थे, जब राहुल गांधी बीजेपी पे हमलावर थे, उनके कार्यकर्ता पे हमलावर थे, तो प्रधानमंत्री मोदी सामने से कहते हैं कि आप हिंदुओं को हिंसक बता रहे हैं। उसके जवाब में राहुल गांधी कहते हैं पूरी बीजेपी हिंदू समाज नहीं है, पूरी rss हिंदू समाज नहीं है। तो ये बात जैसे राहुल गांधी संसद में कहते हैं, विपक्ष में तालियाँ बज जाती है कि राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी को सही जवाब दिया है।
कि हिंदुत्व जो है, हिंदू जो है वो उसकी परिभाषा rss नहीं हो सकती, उसकी परिभाषा बीजेपी नहीं हो सकती। हिंदुत्व हिंदू अलग है, बीजेपी अलग है, rss अलग है। rss को टारगेट करना मतलब हिंदुओं को टारगेट करना नहीं है। rss पर सवाल उठाना मतलब हिंदुओं पर सवाल उठाना नहीं होता है। ये बात जो है राहुल गांधी ने कहा। आगे दूसरे सदन में मल्लिकार्जुन खड़गे वो पूरा हमलावर रहे। उन्होंने क्या कुछ कहा, उन्होंने rss विचारधारा को लेकर क्या कहा, उन्होंने कहा कि ये बहुत खतरनाक है और कई जो मुद्दे हैं, ज्वलनशील मुद्दे अभी चल रहे हैं, उन पे उन्होंने सवाल उठाया। राहुल गांधी ने क्या कुछ सदन में आज किया जिसकी चर्चा सोशल मीडिया पे तमाम जगह चल रही है कि राहुल गांधी जो है पिछले दस साल में इतने आक्रामक नहीं दिखे जो इस बार राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष के रूप में आक्रामक दिखे। राहुल गांधी, आपको पहले हमने बताया, राहुल गांधी जो है क़ुरान की आयत पढ़ते हैं। वो आयत जिसमें कहा गया कि किसी से डरना नहीं है, वो आयत राहुल गांधी दोहराते हैं। राहुल गांधी भगवान शिव की तस्वीर दिखाते हैं। तो इससे साफ होता है कि राहुल गांधी की छवि जो बनाई हुई थी, जो मीडिया जो राहुल गांधी की छवि बनाई थी, वो छवि से राहुल गांधी जो है पूरी तरीके से बाहर आ गए और कहीं ना कहीं जिस तरीके से सवाल उठा रहे हैं, जिस तरीके से हिंदुत्व पे बीजेपी जो छक्के चौके मारने की कोशिश करती थी, लेकिन इस बार उस हिंदुत्व के पिच पे राहुल गांधी चल पड़े और उस पे जो है उन्हें आउट करके दिखा दिया, जिस पे लगातार बीजेपी छक्का मारने की कोशिश कर रही थी। राहुल गांधी ने अयोध्या का जिक्र किया। राहुल गांधी ने कहा कि अयोध्या में प्रधानमंत्री मोदी ने सर्वे कराया, उस सर्वे में प्रधानमंत्री मोदी को पता चला कि हम अयोध्या से चुनाव हार रहे हैं, इसलिए प्रधानमंत्री मोदी जो है बनारस शिफ्ट हो गए और बनारस से उन्होंने चुनाव लड़ा। तो ये बड़ी बात कही है। तो बीजेपी के लिए भी है कि आगे आने वाले चुनाव में बीजेपी के लिए बहुत कठिन होने वाली है कि बीजेपी जो है वो किस मुद्दे पे चुनाव लड़ेगी, क्योंकि हिंदुत्व उनका मेन मुद्दा होता है जिस पे वो छक्के चौके मारते रहती है। लेकिन इस बार अयोध्या की हार ने बीजेपी को चौंका के रख दिया है। तो इस बार हम आपको लगातार कह रहे हैं कि अठारहवीं लोकसभा जो है ये बीजेपी के लिए बिल्कुल आसान नहीं है। हमने पहले भी कहा था कि इस बार बीजेपी को सदन में मौजूद दुगनी तादाद में विपक्ष का सामना करना पड़ेगा। दस साल बाद विपक्ष नेता का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि दस, पिछले दस साल में 2014-2019 में विपक्ष के नेता के रूप में कोई सदन में था नहीं। इस बार राहुल गांधी है, इंडिया गठबंधन की तरफ से नेता है, नेता प्रतिपक्ष है सदन के। तो प्रधानमंत्री मोदी को तो ये आदत नहीं थी। प्रधानमंत्री मोदी तो अपने सांसदों के शोरगुल में रहने वाले थे, जो मनचाहा बिल आया उसको पास करने वाले थे। लेकिन इस बार प्रधानमंत्री मोदी को कठिनाई तो हो रही होगी कि विपक्षों में सांसदों की शोर सुनाई दे रही होगी। अब ओम बिरला जी की बात कर लेते हैं, लगातार इनका भी विरोध हो रहा था। इनके नाम में भी एक रिकॉर्ड है कि सबसे ज़्यादा जो है सौ सांसद पिछले एक महीने में, पिछले पिछले सदन की बात करें सत्रहवीं लोकसभा की, सौ सांसद उन्होंने निलंबित कर दिया। फिर से एनडीए ने उनको उम्मीदवार बना दिया। क्या क्वालिटी था? तो क्या यही क्वालिटी था कि सौ सांसदों को उन्होंने निलंबित कर दिया, निष्कासित कर दिया? तो इस तरह, और इस बार जो है जब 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 सदन में जो है तस्वीरें दिखाई गई भगवान की, तो उन्होंने कानून कानून की बात करने लगे।
तो ये तमाम चीज़ें जो है सदन में जो आज हुई उस, उसकी बात कर रहे हैं। तो बीजेपी के लिए ये अठारहवीं लोकसभा आसान नहीं होने वाली, पहले भी बताया था, क्योंकि एक तरफ जो उनके साथ सहयोगी दल है वो लगातार नाराज चल रहे हैं, Nitish kumar, टीडीपी नाराज चल रही है, उनको मनाने का कार्य, विपक्ष में जो लगातार हमले हो, हमलावर है विपक्ष, उसको मनाने का कार्य, तो ये तमाम चीज़ें चल रही है। और सदन और राज्यसभा में मल्लिकार्जुन खड़गे जिस तरीके से दिखे आक्रामक रूप में, एक तरफ राहुल गांधी, एक दूसरी तरफ राज्यसभा में मल्लिकार्जुन खड़गे। तो मल्लिकार्जुन खड़गे कौन कौन से मुद्दे पे बात उठाए हैं आज, उसकी एक उसकी एक झलक आपको बता देते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने UGC NEET paper leak, toll tax की बढ़ोतरी पे उन्होंने सवाल उठाया, वहां पर उन्होंने नीट पेपर लीक पे सवाल उठाया, रुपयों में हो रही गिरावट पे सवाल उठाया, उन्होंने ट्रेन दुर्घटना जब जब से प्रधानमंत्री मोदी शपथ लिए, ये ये तमाम जो घटनाएं उसके बाद हुई है, जिस पे उन्होंने वहां पे सवाल उठाया। जम्मू कश्मीर में तीन आतंकी हमले भी हो गए जब से प्रधानमंत्री मोदी शपथ लेते हैं। और राम मंदिर की छत की लीक की खबर तो आपको पता ही है, कितने हजार करोड़ से तैयार हुआ राम मंदिर, जिसकी इतना ढिंढोरा पीटा गया। प्रधानमंत्री मोदी जो है वहाँ पे भूमि पूजन करते हैं और छत लीक हो जाता है। छत भी वहाँ पे लीक होता है जहाँ पे गर्भगृह है, जहाँ पे भगवान श्री राम विराजमान है। टेंट में मौजूद भगवान श्री राम को महल में लाने की प्रक्रिया हुई, उसके बाद वो कैसा महल बना, क्या जल्दी थी चुनाव की कि जिसको जल्दी जल्दबाजी में तमाम शंकराचार्य के विरोध के बाद भी मंदिर का शिलान्यास मंदिर का शिलान्यास किया जाता है और तुरंत जो है उसका उद्घाटन कर दिया जाता है। पंडित के रूप में प्रधानमंत्री मोदी स्वयं बैठ जाते हैं। तो इसके घोटाले की भी जांच होनी चाहिए। इस तरह की आवाज़ उठ रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जो उसकी शिलान्यास करते हैं और गर्भगृह में पानी जमा जाता है, इस तरह की बात जो है मैं नहीं कर रहा हूँ, शंकराचार्य कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो है आज सदन में देखने को मिला। तो ऐसे तमाम घटनाएं देखने को मिला। bihar में पंद्रह दिन में पांच पुल गिर गए। bihar में एनडीए की सरकार है, Nitish kumar की सरकार है, Nitish kumar मुख्यमंत्री है। दूसरी तरफ प्रधानमंत्री मोदी के शपथ लेने के बाद तीन हवाई अड्डे की छत गिर गई। तो ये ये खबर भी लगातार चल रही है। तो तमाम घटनाएं जो जो बात चर्चा जो हो रही है वो प्रधानमंत्री के मोदी के शपथ लेने के बाद हुई। तो ये जो तस्वीर विपक्ष की इस बार आपको दिखी संसद में, तो ये एक मजबूत विपक्ष का जो है वो काम है। और राहुल गांधी जो है वो जिस तरीके से पूरी तरीके से हमलावर दिखे, तो ये संकेत है कि शुरुआती दिनों में, जबकि एक हफ्ता नहीं पूरा है, पूरा समय अभी बचा हुआ है पाँच साल, तो वो बीजेपी के लिए कठिनाई भरा तो रहेगा, तमाम सवालों पे विपक्ष घेरता तो रहेगा। और ये सत्ता, ये सरकार कब तक चलेगी, ये भी देखना दिलचस्प होगा कि कब तक बीजेपी जो है अपने सहयोगी दलों को साथ लेके चल पाती है, क्योंकि टीडीपी नाराज़ है, उधर जेडीयू भी नाराज़ है। तो ये तमाम जो भी खबर निकल के आता रहेगा उसके विस्तार से आपको बताते रहेंगे कि कितने गंभीर मुद्दे को इस बार सदन में उठाया गया, उसकी चर्चा हमने कर दी। वीडियोस आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियोस को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियोस में, बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।